हम सबने बच्पन में बहुत जूला जूला है आज भी जब भी मौका मिलता है तो हम जूले पर बैठना पसंद करते हैं लेकिन कभी आपने ये सोचा है कि जब हम जूला जूल कर उतरते हैं तब भी हमारा सर आखिर घूमता क्यों रहता है लेकिन ऑपोजिट डिरेक्शन में उस दिशा में नहीं जिस दिशा में जूला घूम रहा था तो आज जानते हैं उस छोटे से सेंसर के बारे में जो नेचर ने हमारे ब्रेन के पास ही इंस्टॉल किया है दोस्तों मेरे नाम है सुधी आप देख रहे हैं रानाजी एक्स्प्रेंस जिलिए आज की स्पिनिंग इंफर्मेशन की एक्स्प्लानेशन शुरू करते हैं प्रकरती ने हमारी बाडी में बहुत सारे छोटे-छोटे सेंसर इंस्टॉल किया है जिस सेंसर की बात हम कर रहे हैं उसका नाम है वेस्टिबुलर सिस्टम यह कान का अंदरूनी हिस्सा है जहां पर इस सिस्टम प्रकरती ने इंस्टॉल किया है इसी से प्रभावित होकर हमने जाइरोस्कोब नाम की चीज़ बनाई है जो हमारे एरोप्लेंज को यह बताती है कि एरोप्लेंज कितना किस दिशा में जुका हुआ है इसी तरह का एक पूरा पूरा रिफाइन सिस्टम प्रकरत में हमारे कान के पास इंस्टॉल किया है जो प्रेन को लगातार सिगनल भेजता है कि आपका शरीर खड़ा हुआ है लेटा हुआ है या किस दिशा में कितना जुका हुआ है अगर आप इस इमेज में ध्यान से देखें तो आपको तीन कनाल दिखाए देंगी वो एक साइट पर रोटेट होना शुरू कर देता है और ब्रेन को लगाता सिगनल भेजता है कि आप एक घूमने वाली अवस्था में हैं ब्रेन क्या करता है जब वो सेंस करते है कि लगातार आप घूमते जा रहे हैं या रुक नहीं रहे हैं तो आपकी body का सोभाविक reaction अब change कर देता है brain, क्यों? क्योंकि अब आप उसी motion के अंदर बाकी काम करने की सुविधाए brain आपको देना चाता है, brain यह समझता है कि आप इसी motion में लगातार बने रहेंगे, तो वो एक reverse mechanism generate करता है, reverse mechanism से क्या होता है, कि अब वो आपके balances को negative direction में धकेल देता है, तो एक positive signal जो मिल रहाता है कि आप घूम रहे हैं, brain उसको cancel out करके negative signal जो लगातार बेजता रहता है, जिससे आपका जो signal balance है, वो zero हो जाए, और आप उसी घूमती अवस्था में बाकी काम भी कर सकें, जैसे अगर आप घूम रहे हैं, जूले में बैठे हैं, और किसी से बात करना चाते हैं, तो आप आमने सामने उसको देखकर बात कर सकते हैं, आपका environment लगातार घूमता रहेगा, लेकिन अब आपता जो environment बना है, नया environment, वो घूमेगा नहीं, तो आपको एक balance mechanism brain तयार करके देता है, जब हमारा जूला रुखता है, और हम जूले से बाहर आते हैं, तो brain को signal जाते हैं कि आप अब घूम नहीं रहे हैं, लेकिन brain अभी थोड़ी देर बाद उसको sense करेगा, वो एक correction mechanism है, जो थोड़े थोड़े time के बाद उस correction को adjust करता है, तो brain को अभी भी ये लग रहा है, कि आ आप अभी भी घूम रहे हैं, लेकिन वो घूमने वाली दिशा negative direction में होती है, क्योंकि जिस दिशा में आप घूम रहे थे, brain ने उसका reverse mechanism generate किया था, तो आज आपने जाना कि हम जब जूले से बाहर आते हैं, तो हमारा सर थोड़ा थोड़ा घूमता क्यों रहता है, अब हम बढ़ते हैं अपने next section के तरफ, दोस्तों जब भी हम विदेश से वापस आते हैं, चाहे हो plane से आये, चाहे हो sea ship से आये, हम एक custom clearance form भरना पड़ता है, जिसमें हम ये declare करते हैं, कि हम विदेश से क्या लेकर आए हैं, आज मैं बहुत छोट सा fact आपके सामने लेकर आ रहा हू जो अभी recently Apollo 11 के याथरी Buzz Aldrin ने रिलीज किया है, उन्होंने बताया कि जब वो चान से लौटे थे, तो उन्हें भी एक custom clearance form भरना पड़ा था, जिसमें उन्होंने डेकलेर किया था कि वो चान से क्या लेकर आए हैं, आज वो custom script में आपको दिखाने जा रहा हूं, इस custom script में आप clearly देख सकते हैं कि उन्होंने mention किया है, कि वो चान से क्या लेकर आए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि moon dust और moon rock दो चीजें उन्होंने डेकलेर की हैं, जो वो चान से लेकर आए हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे अपने दोस्तों तक share ज़रू के tau हैं, तक यज वो पूचल को अशा हैं, जा व तक कि वो चान से किया है, कि वेकर लाप, चलो मैंचे़धन कि वेकर नले दो हैं और Sultan आपको अथीछ देकले मॉन्हेंचे हैं, जाकograp म SARब।ों कि वेकर ग।ो आफे coastal एह हैं, तक कैंको फेकता हैं।